हेलो फ्रेंड्स, गणित यानी कि Mathematics में हम लोग कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को देखते हैं। मैंने पिछले वीडियोस में आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें बताई थी, उसमें से ट्रिपलेट का जो रूल था वो कैसे किस प्रकार से काम करता है वो मैंने बताया हुआ था। तो आज हम लोग इसी में से और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखते हैं। तो सबसे पहले ये क्वेश्चन देखते हैं कि क्या है। एक वृत्त की जीवा उसकी त्रिज्या के बराबर है, उस जीवा द्वारा दीर्घ वृत्तखंड में वृत्त की परिधि के किसी बिंदु पर बनाए गए कोण का माप क्या होगा। 60 डिग्री, 120 डिग्री, 90 डिग्री, 30 डिग्री, ये आपके चार ऑप्शंस दिए हैं। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं? तो यहाँ पे पहले वृत्त कह रहा है, तो हम लोग सबसे पहले एक वृत्त ड्रॉ कर लेते हैं। मान लेते हैं यह एक वृत्त है जिसका केंद्र ओ है और इसका जो जीवा होगा वो उसके त्रिज्या के बराबर होगा। मान लेते हैं ये जो त्रिज्या है आर त्रिज्या है, तो इसी के बराबर एक जीवा भी है, तो मान लेते हैं ये वो जीवा है, इसको भी हम लोगों ने आर नाम दे दिया। तो ये आर है तो ये भी आर है, ओ ए बी इसका हम लोगों ने नाम दे दिया। तो इसको भी हम लोग इस प्रकार से मिला लेते हैं, तो ये भी एक हमारा अनदर are हो जाता है, यानी अनदर त्रिज्या हो जाता है। ये हो गया। अब ये जो तीनों भुजाएँ बराबर है, तीनों भुजाएँ बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि त्रिभुज की जगह तीनों कोण भी बराबर होंगे। यहाँ पे ये जो एंगल होंगे ये भी बराबर होंगे, और जब तीनों बराबर होते हैं तो जो थीटा बनता है वह सिक्सटी डिग्री का बनता है। तीनों भुजाएं बराबर है तो यहाँ पे थीटा जो है सिक्सटी डिग्री बनेगा, क्योंकि ये एक समबाहु त्रिभुज हो जाता है, क्योंकि ये समबाहु त्रिभुज बन जाता है, उसमें थीटा सिक्सटी डिग्री, तो ये हमारा सिक्सटी डिग्री हो गया, ये भी सिक्सटी डिग्री और ये भी सिक्सटी डिग्री हो गया। अब इसी में कह रहा है कि दीर्घ वृत्तखंड में वृत्त की परिधि के किसी बिंदु पर बोल रहा है, तो ये एक वृत्तखंड यहाँ से यहाँ हो गया, ये एक वृत्तखंड हो गया, और ये जो इधर वाला वृत्तखंड है ये दीर्घ वृत्तखंड है और ये लघु वृत्तखंड है। तो यहीं से हम लोग कोई बिंदु ले लेते हैं, मान लेते हैं यहाँ एक बिंदु है, इसको हम लोगों ने सी नाम दे दिया। तो यहाँ पे इस प्रकार से एक एंगल बनेगा यहाँ पे, तो इस एंगल का फाइंड आउट करना है क्या होगा, तो इसी को तो हम लोग जानते हैं, मैंने आप लोगों को बताया हुआ भी है कि एक ही वृत्तखंड के द्वारा और एक ही आधार से केंद्र पर का जो कोण होता है वह परिधि पर के कोण का दुगुना होता है। तो अगर ये डबल है तो ये आधा होगा, और ये अगर डबल है तो ये आधा तो होगा ही, अगर ये आधा है तो यहाँ पे डबल होगा। ये आप लोगों को मैंने बताया हुआ है, तो आप लोग वहाँ से भी जा करके सारी चीज़ों को देख सकते हैं। मैंने ज्योमेट्री में बहुत सारी चीज़ों को बताया है। तो यहाँ पे साफ साफ इसी कहना है कि कोण ए सी बी बराबर जो होगा वो हाफ ऑफ कोण ए ओ बी होगा। तो हम लोग यहाँ पे इसको देख लेते हैं, तो ये हाफ ऑफ एंगल सिक्सटी डिग्री, तो हमारा यहाँ पे निकल जाएगा थर्टी डिग्री आंसर। आप ऑप्शन देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर डी में है, यह सही उत्तर है। तो इसको मैं बता देता हूँ कि ये जो थर्टी डिग्री हुआ कैसे हुआ, तो यहाँ पे लिख देता हूँ कि परिधि पर का कोण केंद्र पर बने कोण का आधा होता है। ये आप लोगों को मैंने पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ, जब मैंने गणित के क्वेश्चंस बनाए थे, पढ़ा रहा था उस वक्त। तो ये आप लोग प्रीवियस वीडियो जो है प्लेलिस्ट में जाकर के भी देख सकते हैं। तो ये हो गया हमारा इस प्रकार से thirty degree answer. Next question है, एक रेलगाड़ी बालीगंज से सियालदह तक 20 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत गति से चलती है और 30 किलोमीटर प्रति आवर की औसत गति से वापस आ जाती है। तदनुसार उस रेलगाड़ी की पूरी यात्रा की औसत गति कितनी है? ये क्वेश्चन है जो कि रेलवे से यानी रेल से संबंधित है। तो मैंने सारे वीडियो में आप लोगों को बता चुका हूँ कि कैसे किस प्रकार से बनता है। तो यहाँ पे जो है रेलगाड़ी के बारे में कह रहा है, मान लेते हैं यह हमारा बालीगंज स्टेशन हो गया और ये हो गया हमारा सियालदा। तो कोई एक ट्रेन है जो कि बालीगंज से सियालदा जाती है, ये मान लीजिए ट्रेन है, तो ये यहाँ जाती है, जाने टाइम पे वो लेती है 20 किलोमीटर प्रति एच आर और जब यहाँ से वापस आती है उस समय ये लेती है 30 किलोमीटर प्रति एच आर के औसत चाल से। तो ये जो डिस्टेंस है ये आप लोगों का डी है मान लिए यहाँ पे, ठीक है। तो अब हम लोग जानते हैं कि जब डिस्टेंस समान होती है यानी कि जाने का और फिर वापस उसी रास्ते से वापस आने का, तो ये जो डिस्टेंस है ये तो हमारा कांस्टेंट हो गया। तो जब ऐसे क्वेश्चन पूछता है तो इसको हम लोग क्या करते हैं कि जो है औसत औसत गति पूछता है, तो मैंने आप लोगों को बता चुका हूँ कि ये होता है टू एक्स वाई बट्टा एक्स प्लस वाई होता है, इसी से आपका ये क्वेश्चन बन जाएगा। तो यहाँ पे जो है एक्स क्या होगा, तो एक्स जो है वो पहला औसत चाल और वाई जो है वो दूसरा औसत चाल होगा। तो यहाँ पे आप लोग इसको सिंपली लिख सकते हैं, तो टू इंटू एक्स कितना ट्वेंटी और y equal to thirty divided by दोनों को मिला देंगे तो फिफ्टी हो जाएगा ये हमारा। तो अब इसको देख सकते हैं, सिंपल इसे काट देंगे आप, तो यहाँ पे साफ साफ बन जाएगा चौबीस किलोमीटर प्रति एच आर। तो ये हो गया आपका ऑप्शन नंबर डी में है जो कि राइट आंसर है। तो यही हमारा आंसर भी हो गया। ये किस प्रकार से बनाते हैं वो मैंने आप लोगों को बता दिया। तो सारे की सारी जानकारी आप लोगों को प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, तो आप लोग वहाँ पे जा करके देख सकते हैं। जब भी डिस्टेंस हमारा समान होता है तब हमारा औसत गति का फॉर्मूला ये लगता है, और आप भी ऐसे ही करेंगे तो आसानी से ऐसे क्वेश्चन सब बन जाएंगे। तो इसका जो राइट आंसर हो गया वो है चौबीस किलोमीटर प्रति एच आर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो रेलगाड़ी एक ही दिशा में क्रमशः चालीस किलोमीटर प्रति घंटा तथा बीस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है। उनमें तेज रेलगाड़ी धीमी रेलगाड़ी में बैठे हुए एक व्यक्ति को पाँच सेकंड में पार कर लेती है। तदनुसार तेज रेलगाड़ी की लंबाई कितनी है? तो ये जो है तेज रेलगाड़ी है उसकी लंबाई को निकालने के लिए कह रहा है। ऑप्शन है तेईस पूर्णांक दो बटा नौ मीटर, सत्ताईस मीटर, सत्ताईस पूर्णांक सात बटा नौ मीटर और तेईस मीटर। ये है क्वेश्चन। तो यहाँ पे मान लेते हैं दो ट्रेन है एक ही दिशा में चल रही है, ये मान लेते हैं ट्रेन वन है और ये हमारा ट्रेन टू है, ये भी इसी डायरेक्शन में चल रही है।
और ये जो ट्रेन वन का स्पीड है तेज़ चल रही है, तो ये एक किलोमीटर चालीस किलोमीटर प्रति घंटा है और ये जो है वो बीस किलोमीटर प्रति घंटा है। और पाँच सेकेंड में एक व्यक्ति को पार करती है जो कि इस ट्रेन में बैठा हुआ रहता है, ठीक है। तो इसको हम लोग कैसे करते हैं, तो देखिए एक ही डायरेक्शन में चल रही है, तो हम लोगों का जो यहाँ पे जो है रिलेटिव वेलोसिटी यानी कि रिलेटिव स्पीड जो है वो हमारा क्या होगा, तो दोनों को हम लोग माइनस करना पड़ेगा, यानी कि चालीस माइनस बीस किलोमीटर प्रति एच आर। तो यहाँ से हम लोग का निकल जाएगा बीस किलोमीटर प्रति एच आर हो जाएगा। अब ये हमारा किलोमीटर प्रति घंटा में है और सेकेंड में पार करती है पाँच सेकेंड में, यहाँ पे टाइम हमारा दिया हुआ है पाँच सेकेंड ये है। तो लंबाई निकालना है, तो हम लोग को लंबाई निकालना क्या है, लंबाई यानी कि एक हिसाब से यह जो है खुद का डिस्टेंस को ही पार करेगा, जो कि ट्रेन वन जो है वो ट्रेन टू को खुद का ही डिस्टेंस से पार करेगा। मैंने आप लोगों को सारे वीडियो बता चुका हूँ वीडियो में पिछले, तो वहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो डिस्टेंस बराबर क्या हो जाता है, तो स्पीड इंटू टाइम होता है। तो यहाँ पे स्पीड जो निकला वो हमारा 20 किलोमीटर प्रति एच आर निकला है और टाइम हमारा पाँच सेकेंड में है। तो इसको भी हम लोग चेंज कर लेते हैं, जब सेकेंड में दिया हुआ है इधर तो हम लोग स्टैंडर्ड में मीटर में निकालना होगा, तो इसको हम लोग मीटर पर सेकंड में चेंज करते हैं। तो बीस है ना, इसको किलोमीटर प्रति घंटा से मीटर पर सेकंड में जाने के लिए पाँच बट्टा अठारह से हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। साथ साथ यहाँ पे जो है ये पाँच तो है ही हम लोगों का, इस प्रकार से ये मीटर हो जाएगा। अब इसको आप लोग पूरा सॉल्व करेंगे तो इसका जो हो जाएगा हमारा वैल्यू सत्ताईस सात बट्टा नौ मीटर, ये आंसर हो जाएगा। तो ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन नंबर सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है पूरी जानकारी को मैंने बता चुका हूँ रेलगाड़ी वाले प्लेलिस्ट में आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पे रिलेटिव वेलोसिटी सबसे पहले निकालना है, उसके बाद में आपका जो टाइम दिया रहेगा उस हिसाब से फिर रेलगाड़ी की लंबाई निकालना है। तो ऐसे क्वेश्चन को इस प्रकार से आप बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयत का क्षेत्रफल एक वर्ग के क्षेत्रफल का तीन गुना है, उस आयत की लंबाई बीस सेंटीमीटर है और उसकी चौड़ाई उस वर्ग की भुजा की तीन बटा दो गुनी है, तदनुसार उस वर्ग की एक भुजा की लंबाई क्या है। ऑप्शन है दस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर, तीस सेंटीमीटर और साठ सेंटीमीटर। तो ये क्वेश्चन है जो कि अच्छा क्वेश्चन है। तो इसको हम लोग सबसे पहले तो बनाते हैं आयत। मान लेते हैं यह एक आयत है, इसका जो लंबाई दिया हुआ है ये ए बी सी डी है, इसका जो लंबाई दिया हुआ है वह बीस सेंटीमीटर दिया हुआ है, इसका जो चौड़ाई है वो एक वर्ग का है, तो मान लेते हैं यहाँ पर एक वर्ग भी बना लेते हैं। ये जो वर्ग है पी क्यू आर और एस, इसका जो है भुजा वो मान लेते हैं ए है, तो ये ए है मतलब सारे के सारे हमारे भुजा ए होंगे। तो इसका जो है चौड़ाई उस वर्ग की भुजा के तीन बटा दो होगा, तो इस वर्ग का भुजा का तीन बटा दो यानी कि थ्री बाई टू ए हो जाएगा इसका चौड़ाई इस आयत का, तो ये भी हमारा थ्री बाई टू ए हो जाएगा ये। अब यहाँ पे क्षेत्रफल का बात कर रहा है तो हम लोग इसका क्षेत्रफल को देखते हैं।
तो ये आयत का क्षेत्रफल है, तो हम लोग पहले आयत का क्षेत्रफल निकालते हैं। आयत का क्षेत्रफल जो है वह वर्ग के क्षेत्रफल का तीन गुना होना चाहिए। तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है उसको भी देखते हैं। वर्ग का क्षेत्रफल जो है इसका तीन गुना होना चाहिए, यानी कि हम लोग इसका थ्री टाइम मल्टीप्लाई कर लेंगे इधर में। तो आयत का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, लंबाई गुना चौड़ाई, ये हम लोगों को मालूम है। तो बीस गुना थ्री बाई टू ए होगा इधर में, और ये जो है थ्री हो जाएगा। और वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, वो भुजा स्क्वायर होता है। तो भुजा यानी कि ए, ए का स्क्वायर इधर में हम लोग कर लेंगे। तो ये आप लोगों को फॉर्मूला याद होनी चाहिए, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को याद है भी। अब इसको देखते हैं, तो ये हम लोगों ने इसको काट लिया है, तो यहाँ पे थर्टी ए इक्वल टू हो जाएगा ये थ्री ए स्क्वायर, ये हो गया। अब इसमें से ए और ए को भी हम लोग काट सकते हैं, तो ये हम लोग इसको फिर से काटेंगे तो दस हो जाएगा। तो ये ए इक्वल टू कितना निकल जाएगा, ए इक्वल टू हम लोगों का टेन सेंटीमीटर, ये हो जाएगा हमारा आंसर, जो कि ऑप्शन नंबर ए में है। तो हम लोग इसको सही कर लेंगे। तो इस प्रकार से इसको बना लेंगे। तो यहाँ पे जिस प्रकार से क्वेश्चन कहा गया है उस प्रकार से सारे वैल्यूज़ को रख लेंगे तो हम लोगों को आसानी से यह बन जाएगी। तो इस आयत का जो चौड़ाई था वह उस वर्ग के भुजा की तीन बटा दो गुनी थी, तो उसको हम लोगों ने उसी प्रकार से लिख लिया। और फिर उस वर्ग का जो है एक भुजा की लंबाई कितनी हो, होगी इस हिसाब से, तो वो हो गए दस सेंटीमीटर को इसको इस प्रकार से बना लेना है। तो आयत का जो क्षेत्रफल होता है वो लंबाई गुना चौड़ाई होता है, और वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो भुजा गुना भुजा यानी कि भुजा स्क्वायर होता है। ये आप लोगों को याद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समचतुर्भुज के विकर्ण क्रमशः बारह सेंटीमीटर तथा सोलह सेंटीमीटर है, तदनुसार उसकी एक भुजा की लंबाई कितनी होगी। ऑप्शन है आठ सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर और बारह सेंटीमीटर। तो इसको कैसे बनाते हैं इसको हम लोग देखते हैं। तो ये एक समचतुर्भुज कह रहा है, तो मान लेते हैं हमारा यह एक समचतुर्भुज है, एक समचतुर्भुज है और इसका नाम हम लोगों ने दे दिया ए बी सी डी। इसके जो है यहाँ पे विकर्ण दिया हुआ है, तो ये हो गया हमारा बारह सेंटीमीटर और दूसरा जो विकर्ण है वो है हमारा सोलह सेंटीमीटर का। तो यहाँ पे हम लोग जानते हैं समचतुर्भुज के जो है हम लोग प्रॉपर्टीज पढ़ा हुआ था, वहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो समचतुर्भुज के विकर्ण होते हैं वे एक दूसरे को नब्बे डिग्री पर काटते हैं और वो जो होते हैं दोनों दो भाग में बराबर बराबर बंट जाते हैं। तो ये तो यहाँ पे हमारा 90 डिग्री के एंगल में ये काटते हैं और चारों भुजाएं तो इनका बराबर होता ही है। ठीक है, तो आप लोग प्रॉपर्टीज को देख सकते हैं, वो सब सारी चीज़ें सारे आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, तो वहाँ पे अच्छी तरीके से आप लोगों को बताया गया है। तो यहाँ पे जो है ये 16 सेंटीमीटर वाला है और ये जो विकर्ण वो 12 सेंटीमीटर वाला है। तो जब ये सब एक दूसरे को यहाँ पे काटते हैं बिंदु ओ पर, तो ये दोनों इक्वल इक्वल डिवाइड हो जाते हैं। तो ये जो 16 है तो इसका मतलब यहाँ पे 8 वाला बन गया, यहाँ पे 8 सेंटीमीटर, और ये वाला भी 8 का बना। ये 12 था तो यहाँ पे इधर 6 हो गया है और ये भी 6 हो गया है। अब हम लोगों को कोई एक भुजा निकालना है, तो मान लेते हैं हम लोग इसी त्रिभुज की बात कर लेते हैं। ये वाला त्रिभुज क्या है, त्रिभुज डी ओ सी में ही हम लोग बात करते हैं।
तो यहाँ पे क्या हो गया, ये समकोण त्रिभुज बन गया है, यहाँ पे 90 डिग्री है तो ये आठ है, ये छः है, तो ये कितना होगा, तो इसको हम लोग पाइथागोरस प्रमेय से भी निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आप लोगों को ट्रिपलेट मालूम होगा तो आप इसको ऐसे ही बना सकते हैं। तो देखिए कैसे, ये आठ है, ये छः है, तो अगला जो ट्रिपलेट होगा वो कितना का होगा, वो दस सेंटीमीटर होगा। इसका मतलब यहाँ पे दस का, यानी ट्रिपलेट में आठ, छः और दस का एक ट्रिपलेट बनता है। तो ऑप्शन आप देख सकते हैं कौन सा, ऑप्शन नंबर सी है। तो इसको हम लोग आसानी से बना सकते हैं या इसे कर करके। तो यहाँ पे जो ट्रिपलेट है वो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो देखते हैं यहाँ इसको, तो त्रिभुज डी ओ सी में हम लोग बात करते हैं तो ये कर्ण हो गया, यानी कि डी सी का स्क्वायर बराबर हम लोग कर सकते हैं आठ का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर, तो ये हो गया चौंसठ और ये हो गया छत्तीस, तो दोनों हो गया हंड्रेड, तो ये डी सी स्क्वायर बराबर है, ठीक है। तो अब हम लोगों को सिंपल डी सी निकालने के लिए इसको क्या करना होगा, हंड्रेड, तो ये हमारा टेन सेंटीमीटर यहाँ से भी निकल जा रहा है। तो अगर आप लोगों को ट्रिपलेट याद होगा तो वो आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी इसको सॉल्व करने में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो इसका राइट आंसर है। यहाँ पे बारह, तेरह और पाँच भी होता है एक ट्रिपलेट, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। ये आठ, छः और दस भी होता है। तो यहाँ पे सिंपली इसको देख के भी हम लोग आसानी से बना सकते थे। अगर ट्रिपलेट अच्छे से याद होगा तो आप लोग इसको आसानी से बना ही सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि दो संकेंद्री वृत्तों की त्रिज्याएं पाँच सेंटीमीटर तथा तीन सेंटीमीटर की हों तो उनमें बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई कितनी होगी जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है। ऑप्शन है छः सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर और आठ सेंटीमीटर। ये आपका क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो इसको भी हम लोग बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं और आप लोग भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे जो है दो संकेंद्रीय वृत्त यानी कि एक ही सेंटर होगा दोनों वृत्त का। तो मान लेते हैं यह एक ओ बिंदु है जहाँ से दो वृत्त इस प्रकार से खींचे गए हैं। ये है एक तीन सेंटीमीटर वाला जो वृत्त है, उसी में एक पाँच सेंटीमीटर वाला भी होगा। तो मान लेते हैं यह एक पाँच सेंटीमीटर वाला वृत्त बन गया है, मान लेते हैं इसको। तो ये इस प्रकार से यहाँ पाँच सेंटीमीटर वाला त्रिज्या है और स्पर्श रेखा जो बड़े वृत्त का स्पर्श रेखा की लंबाई कितनी होनी चाहिए, तो ये हमारा एक जीवा हो गया ए बी और इसको हम लोगों ने सी नाम दिया। तो ये जो ए सी जीवा है वो यहाँ पे कह रहा है कि जो छोटे वृत्त को स्पर्श कर रही है, यहाँ पे कर रही है, तो ये देखिए छोटा वृत्त है उसको ये ए बी जो जीवा है वह स्पर्श कर रही है। तो ये ए सी का जो लंबा सॉरी ए बी जो है वो कितनी होगी, यही कह रहा है हम लोग क्वेश्चन में फाइंड आउट करने के लिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस प्रकार से ये हमारा एक समकोण त्रिभुज बन रहा है। अब देखिए यहाँ पे ये 90 डिग्री हो गया, ये हमारा कर्ण है, ये हमारा ऊंचाई है यानी कि लंब है, और ये हमारा यहाँ से ए से सी तक आधार है। तो अब यहाँ पे ट्रिपलेट भी आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार से, देखिए पाँच है तीन है, तो अगला जो ट्रिपलेट होगा उस हिसाब से ये चार होगा, यानी कि ए सी हम लोगों का चार निकलेगा। देखिएगा अभी आप लोग किस प्रकार से, तो यहाँ पे ऑप्शन भी चार दिया हुआ है।
लेकिन हम लोगों को ए से बी निकालना है तो ये इसका डबल हो जाएगा यहाँ पर, यानी कि हम लोगों का यहाँ पे साफ साफ हो जाएगा चार गुना दो बराबर आठ सेंटीमीटर। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आठ सेंटीमीटर, ये इसका आंसर हो जाएगा। ये हमारा ट्रिपलेट से निकला है। तो अब हम लोग इसको इस प्रकार से बना ही देते हैं। तो त्रिभुज जो है ए सी ओ में ये हमारा कर्ण हो जाता है, तो ए ओ का स्क्वायर बराबर हम लोग क्या करते हैं, ओ सी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर करते हैं। तो हम लोग को सबसे पहले ए सी निकालना है, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, ए ओ का स्क्वायर माइनस ओ सी का स्क्वायर बराबर ए सी का स्क्वायर करेंगे। ए ओ हमारा पाँच दिया हुआ है तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस यहीं पे कर देता हूँ मैं, और ओ सी जो है तीन होता है तो तीन का स्क्वायर नाइन कर देता हूँ, यहाँ पे ए सी स्क्वायर है। तो इसको मैं यहाँ पे घटाता हूँ तो सोलह हो जाता है, सोलह बराबर ए सी स्क्वायर। अब इसको केवल ए सी निकालना है तो इसको हम लोगों को रूट कर देना है। तो जैसे आप लोग रूट करेंगे तो ये हमारा चार सेंटीमीटर निकल जाता है। अब हम लोगों का ए सी है, ए सी प्लस सी बी, ये जो चार है इधर सी बी भी हमारा चार ही होगा, यानी चार प्लस चार बराबर आठ सेंटीमीटर, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है, ये इस प्रकार से बनेगा। तो यहाँ पर भी आपने देख लिया कि जो ट्रिपलेट है वो किस प्रकार से अपना रोल प्ले कर रहा है ऐसे क्वेश्चंस में। तो आप इसको आसानी से इस प्रकार से बना सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं किस प्रकार से जो दो संकेंद्री वृत्त था उसमें से त्रिज्या दिया हुआ था उसी के अनुसार से यह आसानी से निकल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो समान रेलगाड़ी की दो ट्रेनें समांतर लाइनों पर एक ही दिशा में क्रमशः छियालीस किलोमीटर प्रति घंटा और छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटे की दर से चल रही है। तेज चलने वाली ट्रेन धीमी ट्रेन को छत्तीस सेकंड में आगे निकल जाती है। प्रत्येक ट्रेन की लंबाई कितनी है? ऑप्शन है आपका पचास मीटर, बहत्तर मीटर, अस्सी मीटर और बिरासी मीटर। यह है तो यहाँ पे रेलगाड़ी से है, ट्रेन से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो मैंने आप लोगों को इसके बारे में पूरा कॉन्सेप्ट बताया हुआ था, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के भी देख सकते हैं। तो इसको सबसे पहले देखिए सॉल्व करते हैं। तो मान लेते हैं यही हमारा ट्रेन वन है, ट्रेन वन है और ट्रेन टू भी है, यहीं पर है जो दोनों चल रही हैं, और ये जो है दोनों की जो लंबाइयाँ हैं वह समान है, यानी कि एल जितना है वो एल इसका भी उतना ही है। तो हम लोग मान लेते हैं, माना ट्रेन की लंबाई जो है वो क्या है, तो वो लंबाई हमारा एल मीटर है। तो अगर एक ट्रेन एल मीटर तो दूसरा भी एल मीटर ही है। ये मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया जो क्वेश्चन में पूछा था। और ये दोनों एक ही डायरेक्शन में चलती हैं, एक ही डायरेक्शन में देखिए एक ही दिशा में चलती है, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ट्रेन वन जो है वो छियालीस किलोमीटर प्रति घंटा है और ये छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा है। इसका स्पीड को मैंने बता दिया। तो ये तेज चल रही है ट्रेन वन और धीमे चल रही है जो है वो ट्रेन टू है। जब एक ही डायरेक्शन में जाती हैं तो क्या होता है, रिलेटिव रिलेटिव स्पीड इन लोग का जो होगा वो हम लोगों का क्या हो जाएगा, घट जाएगा, यानी कि छियालीस माइनस छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, हम लोग दस किलोमीटर प्रति घंटा इन लोग का औसत यानी कि रिलेटिव स्पीड है। ठीक है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। अब जो है दोनों एक ही लंबाई के हैं और हमेशा मैंने बताया कि जो है train one plus train two होती है टोटल डिस्टेंस में, यानी कि जो दूरी होती है वो हमेशा ऐड होती है, ट्रेन वन का जितना भी होगा ट्रेन टू का जितना होगा तो वो हमारा दूरी होता है, ऐड होता है डिस्टेंस। ये मैंने आप लोगों को बता चुका है पूरा कॉन्सेप्ट में। तो यहाँ पर जो टोटल डिस्टेंस हो जाएगा वो हमारा कितना हो जाएगा, टू एल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, यहाँ पे है, मैं यहाँ कुल लिख देता हूँ, कुल दूरी बराबर जो होगा वो हो जाएगा हमारा टू एल, क्योंकि यहाँ पे दोनों समान नंबर की है और हमेशा दूरियाँ ऐड होती है, तो टू एल हो गया। अब यहाँ पे स्पीड है और ये हमारा दिया हुआ है डिस्टेंस, और हम लोग को छत्तीस सेकेंड में पार कर जाती है, ये जो ट्रेन है इस ट्रेन को पार कर जाती है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं समय गिवन है यानी कि टाइम गिवन है, तो टाइम बराबर क्या होता है, तो दूरी बट्टा चाल होता है, ये आप लोगों को ध्यान में होगा ही। तो समय हमारा यहाँ पे दिया हुआ कितना, छत्तीस सेकेंड में दिया हुआ है। अब जो डिस्टेंस हो गया वो हमारा टू एल हो गया, और टोटल जो है रिलेटिव स्पीड हम लोग का निकला था टेन किलोमीटर प्रति एच आर। तो इसको अब हम लोग आसानी से सोल्व करते हैं, छत्तीस यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे टू एल हो जाएगा, और जो दस किलोमीटर प्रति घंटा है इसको हम लोग मीटर पर सेकंड में निकालते हैं, तो ये हमारा पाँच बट्टा अठारह हो जाता है। तो ये किस प्रकार से आया ये भी मैंने आप लोगों को अच्छे तरीके से बताया हुआ है। तो अब हम लोग यहाँ से सोल्व करके ये जो एल है उसकी लंबाई को निकाल सकते हैं। तो इसको हम लोग इधर में बनाते हैं, तो छत्तीस बराबर हो जाएगा टू एल इंटू ये जो एटीन है वो हमारा ऊपर आ जाएगा, और ये जो है टेन इंटू फाइव नीचे रहेगा। तो इसको हम लोग काटेंगे इस प्रकार से, तो दो हो जाएगा, इस दो से इस दो को काट लेंगे, तो ये जो एल है, एल बराबर हमारा दस पच्चीस पचास मीटर, ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो एल बराबर हम लोगों का जो है ट्रेन की लंबाई थी, तो कितना निकल गया हमारा, तो ये हमारा निकल गया पचास मीटर। जब एक पचास मीटर हुआ तो यानी कि ट्रेन वन और ट्रेन टू, ट्रेन वन और ट्रेन टू दोनों हो गया, तो ये भी पचास मीटर का, ये भी पचास मीटर का है, तो दोनों ट्रेन की लंबाई जो है पचास मीटर की हो गई है। तो ये कैसे निकल गया ये बल देख लिया आप लोगों ने। अब यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए है इसका सही उत्तर, यानी कि प्रत्येक ट्रेन की जो लंबाई वो पचास मीटर है। मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया। तो इस प्रकार से निकलेगा ये, तो आसानी से आप लोग इस जो क्वेश्चन है इस प्रकार के उसको आप लोग बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 300 मीटर लंबी एक ट्रेन चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, यह कितने समय में टेलीफोन खंभे को पार करेगी? ऑप्शन है आपका 20 सेकेंड, 15 सेकेंड, 17 सेकेंड और 18 सेकेंड। तो यह कैसे बनेगा? यह रेलगाड़ी यानी कि ट्रेन से रिलेटेड क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है ये भी, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे है जो है सबसे पहले ये जो ट्रेन है, मान लेते हैं ये जो ट्रेन है वो 300 मीटर लंबी है, यहाँ पे कह रहा है, तो ये जो लंबाई है वो 300 मीटर की है।
और इसकी जो स्पीड है, यानी कि स्पीड इस ट्रेन की, वो दिया गया हमारा चौवन किलोमीटर प्रति घंटा। ये प्रति एच आर में किलोमीटर प्रति एच आर दिया और ये मीटर दिया, और हम लोगों को निकालना है सेकेंड में इसका टाइम को। तो यहाँ पर हम लोग जानते हैं कि कोई भी जो ट्रेन होती है वो जो लंबाई होती है, खुद की जो लंबाई होती है, अगर यहाँ पे ये खंभा है, मान लीजिए ये एक खंभा है, तो इसको अगर ट्रेन पार करेगी तो ये खुद का जो लंबाई है उसी को पार करेगी, यानी कि ये ट्रेन का जो है इंजन ये है और ये खंभा है मान लेते हैं, तो ये जैसे जैसे पार करेगी, ये जैसे जैसे पार करेगी तो इस जो लंबाई है इसको टोटल को भी यहाँ से पार होना पड़ेगा, तब जाके ये खंभा ट्रेन के द्वारा पार हो जाएगी। तो यहाँ पे ये ट्रेन के खुद की लंबाई को ही पार करेगी, यानी कि डिस्टेंस जो होगा वो हमारा 300 मीटर ही होगा यहाँ पे, ठीक है। अब स्पीड हम लोग का दिया हुआ है तो हम लोग को समय निकालना है यहाँ पर। तो समय बराबर हम लोग क्या हो जाएगा, दूरी बट्टा चाल होता है। तो दूरी हम लोगों को कितना दिया, 300 मीटर दिया हुआ है, और चाल हमारा कितना दिया हुआ है, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ। तो इसको हम लोग स्टैंडर्ड में चेंज कर लेंगे आराम से, तो 300 होगा और ये चौवन है, इसको हम लोग कितना करेंगे किलोमीटर प्रति घंटा से मीटर पर सेकंड में जाने के लिए पाँच बट्टा अट्ठारह से मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो अब हम लोग इसको सोल्व करेंगे तो ये जो अट्ठारह है ये हमारा ऊपर चल जाएगा, ये चौवन और इंटू पाँच रहेगा यहाँ पे, तो इससे हमारा जो है यहाँ पे समय यानी कि टी निकल जाएगा। अब देखिए तीन ये अपना हंड्रेड हो जाएगा और इससे हम लोग सोल्यूशन करेंगे तो ये बीस हो जाएगा। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे जो समय है यानी कि टी जो है वह बीस सेकेंड हो जाएगा यहाँ पे, जो कि ऑप्शन नंबर आप ए में देख सकते हैं बीस सेकेंड है। तो यह टेलीफोन खंभे हो गया, या तो फिर कोई एक खड़ा व्यक्ति हो गया, या तो फिर कोई एक बिंदु हो गया, तो सबको जब पार करता है तो ट्रेन अपना खुद की जो लंबाई होती है, खुद की लंबाई जो होती है उसी को पार करती है। तो मैंने आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट बताया हुआ है, तो आप लोग प्लेलिस्ट में जा कर के सबको सारे के सारे चीज़ों को देख सकते हैं। मैंने आप लोगों को वहाँ पे अच्छे तरीके से बताया हुआ है सारे के सारे। तो अभी आप लोग इस क्वेश्चन को इसी प्रकार से सॉल्व कर लेंगे। अगर ऐसे क्वेश्चन बनता है तो आप लोग आसानी से बना भी सकते हैं। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियोस में भी हम लोग इसी प्रकार कुछ और क्वेश्चंस को देखेंगे जो कि मैथ्स से पूछे जाएंगे। हो सकता है एग्जामों में इसी प्रकार का, तो आप लोगों को सारे के सारी चीज़ों को ध्यान में रख लेना है।